तो नमस्कार और स्वागत है आप सभी का। TGT PGT 2021 को लेकर चयन बोर्ड की तरफ से एक नया नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसको लेकर बहुत सारे छात्रों की तरफ से कमेंट किए गए थे कि सर हमारी कहीं ना कहीं आवेदन के अंदर माता पिता की स्पेलिंग मिस्टेक हो गई है। कई जगहों पर ऐसा भी देखने के लिए मिला है कि उनके नाम के अंदर ही मिस्टेक हो गई है। कुछ अभ्यर्थियों का कहना था कि हमारे फॉर्म के अंदर गलती हो गई है, तो कुछ ऐसे भी अभ्यर्थी थे जो पहले आवेदन नहीं कर पाए थे, या फिर कुछ ऐसे भी अभ्यर्थी रहे होंगे जिन्होंने आवेदन तो किया था लेकिन एडमिट कार्ड नहीं आया। और भी अलग-अलग तरीके के जो कमेंट हैं मेरे पिछले वीडियो के नीचे देखने के लिए मिले और बहुत सारे छात्रों का सवाल यही था कि पुनः आवेदन को लेकर जो नोटिफिकेशन चयन बोर्ड की तरफ से जारी किया गया है, क्या हम सभी इसके अंदर आवेदन कर सकते हैं, क्या चीज़ें हैं, साथ में परीक्षा को लेकर ही बहुत सारे छात्रों के मन में सवाल है। सारी जानकारी मैं आप सभी को देने वाला हूँ। वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे कि आप सभी को इसी प्रकार की ऑथेंटिक जानकारियाँ मिलती रहें। असल में चयन बोर्ड की तरफ से TGT PGT को लेकर जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है उसके अंदर पुनः आवेदन की जानकारी तो दी गई है, लेकिन जो अभ्यर्थी इस बात को लेकर पूछ रहे हैं कि सर हमारे नाम के अंदर गलती हो गई थी, क्या हमें भी दोबारा से आवेदन करने का मौका मिलेगा, या फिर कुछ ऐसे अभ्यर्थी जिनके मन में ये है कि वो इस भर्ती में आवेदन नहीं कर पाए थे तो क्या दोबारा से आवेदन कर पाएंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं हो पाएगा। उसका रीज़न ये है कि आपकी जो परीक्षा है वो हो चुकी है और यहाँ पे जो इनको आवेदन करने का मौका दिया गया है वो सुप्रीम कोर्ट के आदेश के अनुसार देखने के लिए मिला है। सुप्रीम कोर्ट ने तो बहुत कुछ आदेश दिया था, लेकिन चयन बोर्ड की तरफ से इस आदेश का आधा जो आदेश है वो माना गया है। आधा कैसे माना है मैं आपको आसान भाषा में समझा दूं। चयन बोर्ड की तरफ से जानकारी दी गई है कि फिलहाल आपको जो आवेदन करने का मौका मिलेगा वो ग्यारह नौ से लेकर पंद्रह नौ दो हज़ार इक्कीस तक देखने के लिए मिलेगा। आसान भाषा में समझें तो चार पाँच दिनों का समय आप सभी को देखने के लिए मिलता है। इतने दिनों के अंदर उनको आवेदन करना है। असल में उनको जो आवेदन है वो पूरा आवेदन नहीं करना है। उनकी तरफ से ये कहा गया है कि ऐसे तदस्थ शिक्षक जिन्होंने पहले पंजीकरण संख्या के सापेक्ष अपने आवेदन में तदस्थ शिक्षक होने की सूचना दे सकते हैं, ऐसे अभ्यर्थियों के द्वारा तदस्थ शिक्षक होने की सूचना के अतिरिक्त इसके अलावा कोई भी सूचना उनकी तरफ से यहाँ पर अपडेट नहीं की जाएगी। आसान भाषा में समझा दूं तो यहाँ पे चयन बोर्ड की तरफ से पूरा आवेदन नहीं मांगा गया है। चयन बोर्ड का कहना है कि अगर आपने आवेदन कर दिया था और तदस्थ शिक्षक की जानकारी देना आप भूल गए थे या फिर किसी कारणवश नहीं दे पाए थे, क्योंकि पहले इनको वेतन नहीं मिलता था, सुप्रीम कोर्ट की तरफ से बाद में आदेश आया तो इनको वेतन मिला है ना, तो ऐसे में सिर्फ चयन बोर्ड की तरफ से ये कहा गया है कि सिर्फ वही तदस्थ शिक्षक यहाँ पे अपने आवेदन कर सकते हैं जिन्होंने तदस्थ का जो कॉलम है वो फिल नहीं किया था। इसके अलावा आप सभी कुछ और यहाँ पे अपडेट नहीं कर पाएंगे। तो उन सभी को पहला जवाब मिल जाता है जो दूसरे अभ्यर्थी आवेदन की जानकारी मांग रहे हैं, मतलब कि सिर्फ तदस्थ शिक्षक ही आवेदन करेंगे और सिर्फ वही तदस्थ शिक्षक आवेदन करेंगे जिन्होंने तदस्थ की जानकारी नहीं दी थी। इसके अलावा उनको कोई और मौका नहीं दिया गया है अपडेट करने का।
लेकिन इसके अलावा बहुत सारी जानकारी छात्रों की तरफ से पूछी जा रही थी कि सर क्या TGT PGT की परीक्षा भी फिर दोबारा से करवाई जाएगी। तो मैं आप सभी को बता दूं, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ उनको आवेदन करने का मौका दिया गया जिन्होंने पहले से आवेदन किया था और इस परीक्षा के अंदर बैठे हुए हैं। ऐसे तदस्थ शिक्षकों को आवेदन करने का मौका नहीं मिला जो TGT 2021 के विज्ञापन के अंदर आवेदन नहीं कर पाए थे। अगर उनको भी यहाँ पर आवेदन करने का मौका चयन बोर्ड की तरफ से दिया जाता तो परीक्षा को लेकर यहाँ से सवाल खड़े होते। अभी फिलहाल जो यहाँ पे चयन बोर्ड की तरफ से नोटिफिकेशन जारी किया गया है वो सिर्फ उन छात्रों के लिए, उन तदस्थ शिक्षकों के लिए है जिन्होंने TGT 2021 की परीक्षा में बैठने से पहले आवेदन किया था, परीक्षा में बैठे भी हैं, लेकिन सिर्फ उन तदस्थ शिक्षकों को मौका मिलेगा। इसके अलावा किसी और तदस्थ शिक्षकों को मौका नहीं मिला है, भले ही वो इस परीक्षा में शामिल नहीं हो पाए हैं या फिर आवेदन नहीं कर पाए हैं। दोबारा से अगर आवेदन करने का मौका मिलता तभी परीक्षा को लेकर चयन बोर्ड की तरफ से विचार किया जाता। लेकिन जैसा कि चयन बोर्ड की तरफ से नोटिस जारी हुआ है उससे इतना तो स्पष्ट है कि चयन बोर्ड सिर्फ उन्हीं के आवेदन लेना चाहता है जो इस भर्ती में परीक्षा दे चुके हैं, आवेदन करे थे। इसके अलावा किसी नए आवेदन को स्वीकार नहीं किया जाएगा। तो परीक्षा भी अभी दोबारा नहीं होगी, मतलब कि चयन बोर्ड की तरफ से तो लगभग ऐसा स्पष्टीकरण आप सभी के सामने आ ही गया है दोबारा परीक्षा के बारे में। तो ये तो दोस्तों बात हो जाती है TGT PGT को लेकर। वहीं दूसरी तरफ बात करें अपनी अगली अपडेट के बारे में। साथ ही जितने अभ्यर्थी इस वीडियो को देख रहे हैं वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। लेकिन वहीं दूसरी तरफ बात करें अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर हाल ही में एक सबसे बड़ा मुद्दा देखने के लिए मिला था, जब छात्रों ने लखनऊ के अंदर धरना प्रदर्शन दिया, हजारों की संख्या में अभ्यर्थी पहुंचे हुए थे। उसके बाद से सरकार की तरफ से यहाँ पे कमेटी बना दी गई। कमेटी को लेकर आप सभी जानते हैं कि कमेटी बाईस हजार को लेकर बनी, कमेटी उनहत्तर हजार के आरक्षण मतलब प्राथमिक शिक्षक भर्ती के आरक्षण मुद्दे को लेकर बनी। इसके अलावा नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर भी कमेटी बनी। उसके बाद से आज की तारीख में एक नया बयान देखने के लिए मिलता है बेसिक शिक्षा मंत्री जी की तरफ से। अब उसे छात्रों के लिए अच्छी खबर कहें या कुछ भी, लेकिन कहीं ना कहीं मंत्री जी कुछ बदले बदले अवश्य निकले हैं, क्योंकि इससे पहले जब उनकी तरफ से बयान दिए जाते तो दो टूक मना कर दिया जाता था, चाहे वो अगर बात की जाए आपके आरक्षण के मुद्दे को लेकर हो या फिर किसी अलग अलग मुद्दे के बारे में। पहले आप सभी इस बयान को सुने।
सरकार ने मुख्य सचिव को जिम्मेदारी सौंपी है मामले को समझने के लिए।
हजार शिक्षक भर्ती के लोग अनशन पर बैठे हुए हैं, बाईस हजार सीटों को जोड़ने की मांग को लेकर कुछ लोग बैठे हुए हैं, कुछ लोग आरक्षित सीटों के लिए हैं, तो उनके लिए आपका विभाग है, क्या कुछ कहना चाहेंगे?
देखिए, प्रदेश की योगी सरकार ने अभी साढ़े चार वर्ष पूरे नहीं हुए हैं, लेकिन मिशन रोजगार के तहत उत्तर प्रदेश के साढ़े चार जवानों को प्रत्यक्ष रूप से सरकारी नौकरी दी है, जो अन्य माध्यमों से विभिन्न स्वरोजगार की योजनाओं में तो करोड़ों लोगों को रोजगार मिला होगा। क्या में कुछ बातों को लेकर लोग आंदोलन कर रहे थे, तो सरकार ने मुख्य सचिव को जिम्मेदारी सौंपी है मामले को समझने के लिए। मुख्य सचिव और राजस्व परिषद के अध्यक्ष और अन्य अधिकारियों की एक कमेटी बनाई है। कमेटी उनसे बात भी कर रही है, उनके जो ग्रीवांसेज हैं उनको सुन भी रही है, जो संभव होगा वो समाधान भी करेगी। ये सरकार तो सबकी सुनने वाली सरकार है, लोकतांत्रिक प्रणाली में विश्वास करने वाली सरकार है। हमेशा लोकतांत्रिक तरीके से लोग अपनी बातें कहते हैं, तो सरकार सुनती है, समाधान करती है, आगे भी करेगी।
तो इस बयान के बाद से बहुत सारे छात्रों के मन में ऐसी चीज़ें देखने के लिए मिल रही हैं कि हो सकता है कि कमेटी का जो गठन किया गया वहाँ से कुछ पॉजिटिव चीज़ें देखने के लिए मिलेंगी, लेकिन जब तक कुछ पॉजिटिव ना हो जाए तब तक आप सभी पेशेंस रखें। बस इतना ही आप सभी को कह सकता हूँ, क्योंकि अभी मंत्री जी की तरफ से थोड़े से बयान में चीज़ें देखने के लिए मिली। उनका कहना है कि हमारी तरफ से कमेटी का गठन किया गया और कमेटी के बाद में जो भी अंतिम रिपोर्ट होगी उसके बाद आगे का फैसला किया जाएगा और जो भी समाधान होगा वो भी यहाँ से किया जाएगा। इसी को लेकर छात्र खुश हैं। वहीं दूसरी तरफ बात करें अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है एक लाख सैंतीस हजार प्राथमिक शिक्षक भर्ती की रिपोर्ट से पहले। जैसा कि आप सभी को बताया कि बाईस हजार सीटों को लेकर भी यहाँ पे एक रिपोर्ट बनाई जाएगी कि जो प्रदेश के अंदर एक लाख सैंतीस हजार शिक्षा मित्रों के पद थे उन पर भर्ती करने की जानकारी दी गई थी। छात्रों ने यहाँ पर लगातार धरना प्रदर्शन दिया। उनका कहना है कि इसकी बची हुई बाईस हजार सीटों को लेकर एक बार फिर से जोड़ दिया जाए और उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती के अभ्यर्थी को चयनित कर लिया जाए, जिसको लेकर हाल ही में कमेटी के सामने छात्रों की जो अपनी मांगें वो रखी गई हैं। लेकिन ऐसे में अभ्यर्थियों की तरफ से यहाँ पर ऐलान किया गया। उनका कहना है कि आगामी समय के अंदर जो कमेटी का गठन किया गया है उस कमेटी की जो रिपोर्ट सौंपी जाएगी वो पंद्रह तारीख के बाद होगी। लेकिन पंद्रह तारीख से पहले, मतलब रिपोर्ट आने से पहले एक बार फिर से जो अभ्यर्थी पंद्रह तारीख को धरना प्रदर्शन करेंगे। बेसिक शिक्षा विभाग के अंदर सहायक शिक्षक भर्ती के अंदर खाली पदों पर भर्ती की मांग को लेकर अभ्यर्थी पंद्रह सितंबर को महाधरना करने का ऐलान किया है। इस धरने में पूरे प्रदेश के अभ्यर्थियों के अलावा अन्य लोग भी शामिल होंगे। इसके लिए अभ्यर्थियों के द्वारा अभियान चलाया जा रहा है। अभ्यर्थी उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में बाईस हजार सीटें जोड़ी जाने की जो मांग है वो कर रहे हैं। पिछले बयासी दिनों से धरना प्रदर्शन चल रहा था। जैसा कि आप जानते हैं कि दो धरना प्रदर्शन है, एक बाईस हजार को लेकर है, दूसरा आरक्षण को मुद्दे को लेकर है। तो एक आपको देखने के लिए मिलता है नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर। लेकिन ये दो धरना प्रदर्शन लगातार चल रहे थे काफी लंबे समय से। अब ऐसे में पंद्रह तारीख को एक बार फिर से कमेटी की अंतिम रिपोर्ट आने से पहले एक बड़ा धरना प्रदर्शन किया जाएगा। बाकी जो भी अपडेट होगी आपको इस चैनल के माध्यम से मिलती रहेगी। वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।